मुदी सरकार ने एक आपदा के दोरान जब पार्लिमेंट चल नहीं रहा है खाली काबिनेट में पास करके जो 34 years से existing education system है स्कूल से लेके कॉलेज तब उसको हटाते हुए एक नया व्यवस्ता को लाया ये नया व्यवस्ता क्या है ये जो new education policy जो सरकार कह रहा है दरसल ये वो व्यवस्ता है जहाँ पे इस देश के गरीब बच्चे जिनके पास पैसे नहीं है जिनको सिक्षा का जरुवत है आगे बढ़ने के लिए समाज में बहतार नौकरी और एक बहतरीन व्यवस्ता में अपना योगदान देने के लिए अपने गरीबी से लडने के लिए उन लोगों को ये सिक्षा व्यवस्ता बाहर रखने जा रहा है उनको exclude करेगा और systematic तरीके से exclude करेगा कैसे exclude करेगा इसमें बहुत सारा पॉइंट है वो दीरे दीरे हम लोग अलग-अलग वीडियोस में बताएंगा बट कुछ important चीज़ों को समझने का जरूरत है पहला चीज जो higher education में ये कह रहे हैं कि 4 साल का ये लोग एक graded degree जहांपे आप अगर एक साल पढ़ाई करने के बाद आप पढ आप पढ़िये multiple entry और exit का चार साल का डिगरी की बात ये कह रहे हैं इनका ये कहना है कि जिनके पास पैसे नहीं है वो एक साल पढ़ेंगे जब उनके पास पैसे वापस आ जाएंगे वो चार अभी भी जिन्दगी में वापस आके वो इस पढ़ाई को पुरा कर सकते हैं दस इसके पास पैसे नहीं है वो फीज भी देगा बट एक साल के बाद कुछ डिप्लोमा या सेटिफिकेट लेके चला जाएगा कि उन्होंने एक साल पढ़ाई किया और जो दूसरा चार साल पढ़ाई करके मार्केट में आएगा इन दोनों के तुलना में जिसने डिगरी कंप कर पाया ज्यादा ओपर्चुनिटी नौकरी पाने का जिन्होंने डिगरी कंप्रीट किया उनका है और यहीं नहीं यह चार साल का वियावस्ता दरसल ड्रॉप आउट को इंक्रीज करेगा और इसलिए करेगा एक्जिस्टिंग जो युनिवर्सिटी सिस्टम में पब्लिक अब है पंडर नेचर है जो इडिकेशन का उसको बदल रहा है कैसे सरकार कह रहा है कि करीब 55,000 छोटे कॉलेजे सरकारी संस्ताने हैं और यह बहुत छोटे हैं इसमें टीचर ढंग से नहीं है इसमें बच्चे आते नहीं यह पढ़ने के लिए यह स्कूल व्यवस्ता के लि बिला हुए उनका कहना है हम इनको बंद करके बड़ा सा 15,000 तक इसको सीमित करें, 15,000 कॉलेज बनाएंगे, 55,000 को 15,000 बनाएंगे या इस तरीके का संक्या है और इन चोटे-चोटे कॉलेज़ों उसको खतम करके बड़ा सा युनिवरसिटी बनाएंगे उस बड़े से सरकार नहीं बताएगा इसको अधिकार है अपना कोर्स तेह करने का सरकार नहीं बताएगा तो यह अपने मनमर्जी से फीज बढ़ा सकते हैं पबलिक हो या प्रेवेट हो अपने मनमर्जी से जो चाहिए वो पढ़ा सकते हैं आप सोचे अगर मनमर्जी से फीज बढ़ेगा क्या ये चार साल के डिग्री में जो इस देश में 80% से लोग 10,000 रुपे से महीना 10,000 रुपे से कम कमाते हैं क्या वो लोग लाखो लाख रुपया फीज दे पाएंगे अपने बच्चों के लिए नहीं इसका मतलब ये साफ तोर पे बाहर करो और बाहर रखो करेंगे और फिलासिए को में स्थिक्शा है यहीं किया चोड़े चोड़े सरकारि स्कूल भόल है उसको बंद करेंगे और बढ़ा सरकारि स्कूल बनाएंगे कोई डिस्टिक मैं जो गाव में कहीं फें चोटा स्कूल होँए वहां इस सरकार को बहुत बड़ा योगदान रहा है पैसा नहीं देते हुए अब उसी को बहाना बनाके का रहे जो कि हमी sound को बंद कर देंगे और एक बड़ा स्कूल बनाएंगे अब यहाँ पर access का भी बात आता है कि उतने दूर कैसे जाएगा और यह जब बंध होंगे फिर यहाँ पर विफीज को लेके प्रवेट के हाथ पे दिया जाएगा सरकार चलाएगा भी तो कितने कम व्यवस्ता होगा बच्चों के लिए यह सारा सवाल बनता है और इतना ही नह कहा जा रहा है कि तीन लाइंग्विज फॉर्मूला होगा लोगों के मात्र बाशा में हर शेत्र में पांच भी क्लास तक पढ़ाएगा हो सकता है तो आठ भी क्लास तक पढ़ा जाएगा इसमें एक खेल है हम लोग जानते हैं कैसे पूरे दुनिया में अंग्रेज आएं औ अपना ये दुनिया जमा के गए थे और अंग्रेजी को बढ़ा के गए थे एक तरीके से मजबूरी था कि सब लोगों को अंग्रेजी सीखना तक इस दुनिया में नौकरी पाने के लिए अब हम हमी इस देश के लोगों ने उस मजबूरी को हमने अवसर में भी बदला और सबrop rear syndrome थे यह मैं परिए मांत्र परिषरी प्लीप क्रम करने झाय Şimdi आधे पर दोभाई स्कूल में सब्सक्रीब हों भी स्कुल जाखिर्शन test मिलेरियक करतरें कर दोधें 보्षी या सिस्टम होगा स्यभा दंगर पर नदोगर या ऐसा सिस्टम होगा कि सरकारी स्कूलों में मात्रबाशा होगी और जिनके पास पैसे हैं वो अंगरेजी स्कूलों में पढ़ाएंगे अपने बच्चों को और दुबारा बेदबाप, दुबारा एक्स्क्लूजन, दुबारा बाहर करो और बाहर रखो वाले पॉलसी जो है उसको वहाँ पे भी इस्तमाल करेंगे इसका मतलब अगर एक गरीब बच्चा पढ़ेगा सरकारी स्कूल में, मात्रबाशा में और दूसरे तरफ जिनके पास पैसे हैं वो अगर अंग्रेजी वाले स्कूल, प्रेवेट स्कूल में पढ़ाई करेंगे तो आप खुद देखें तुलना में, इन दोनों में जब वो दोनों स्कूल सिस्टम से निकल के आएंगे और जो पूरा सिस्टम बाहर अंग्रेजी की तरफ या बाकी बाशाओं की तरफ एक तरफ से जुका हुआ है क्या उन लोगों को मौका नहीं देना चाहिए, उनको उप्शन नहीं मिलना चाहिए, क्या उनको भी मजबूर करेंगे या एक काम कीजिए, प्रेवेट स्कूल में भी अंग्रेजी बंद कर दीजिए, सब जगह पे मातरबाशा कीजिए या अगर आप नहीं कर पाएंगे, तो इस तरीके से असमता को मत बढ़ाएए, इस तरीके से इनिक्वालिटी को नहीं बढ़ाना चाहिए, यह सवाल सरकार से बनता है इतना ही नहीं, बलकि और एक एहम सवाल है, जो पूरे इस ड्राफ्ट में जो कम ही दिख रहा है, वो है सामाजिक नहाए अगर सरकारी संस्ताइं कम होगी, उस्कूल हो या कॉलेज हो, उनकी संक्या कम किया जाएगा, और जहां पे भी होगा, अगर उनमें फीज बढ़ा दी जाएगी, तो जाहिर से बाते इस देश के दलित आदिवासी पिछड़े लोग नहीं पड़ पाएंगे उनको प्रिवेट संस्तानों में आरेक्शन अभी भी लागू नहीं होता है, अगर प्रिवेट संस्तानों का बढ़ावा होगा, तो इसका मतलब है कि सामाजिक नहाए और रिजर्वेशन का अंत है ये, और इस पूरे डॉक्युमेंट में इसको लेके कोई चर्चा नहीं है इसलिए जो जो लोग इन बातों को कह रहे हैं कि ये सिस्टम को बदलने वाला कानून है, ये सब को समानता लेके आएगा, नहीं, ये सब को समानता नहीं लाएगा, बलकि ये समानता को तोड़ेगा, जो चीजे अभी जो ठीक हो सकते थे, उनको सरकार ने तो ठीक नहीं किय आप इसे 6 साल का इतियास देख लिजे मोधी सरकार का, उनके रहते हुए contractualization बड़ा teachers के अंदर, जो vacancy से उनको भरा नहीं है, जो सरकारी संस्तानों का funding, education का funding सालों साल गिरते गया, अब सरकार कह रहा है, नहीं नहीं हम अचानक 6% GDP का खर्च करेंगे आने वाले दिनों में, आपके इतियास कहता है कि आप नहीं खर्च करते हैं, आपके इतियास कहता है कि आप college और school को बंद कर देते हैं, आप आप कह रहे हैं कि वास्तव और भविश्य में आप इसको ठीक करने जा रहे हैं, हम तो आपको पीछे से ही तो judge करेंगे, और आपने सामाजिक न्याय को जो मौझूदा ववस्ता में आपने लागू नहीं किया, और दूसरे तरफ आप कह रहे हैं कि सारे universities में एक examination होगा, entrance examination, तब universities की hierarchy बनेगी, जो top universities है, वो अपना fees बढ़ाएंगे, और गरीब और मजदूर बच्चे और जिनके पास पैसे नहीं है, वो उसको हासिल ही नहीं क कि लोगों को बाहर करो और बाहर रखो, और सिक्षा के field में सरकार खर्चा नहीं करेगा, सरकार की जिम्मेदारी नहीं है, प्रेवेट की जिम्मेदारी है, प्रेवेट अपना नियम ते करेगा, प्रेवेट अपना fees ते करेगा, सरकारी संस्ताएं भी अपना fees ते करेगी, स खतरकार बस बैठा रहेगा यह चीज खतरना कि इसको समझना पड़ेगा और बैतर से हम लोग इन सारे चीजों को लेके आपके बीच में आएंगे बताते रहेंगे कोशिश करेंगे कि आपके बीच में इसे चीजों को लेके आए